नमस्कार दोस्तों मैं अमितर अब सभी को मेरी उट्वी चैनल पॉल्ट अज़ पर स्वागत है तो दोस्त बहुत दिन फिसकेंप पे नहीं आया हूँ मैं और दोस्त आज कुछ टीप्स में आप सभी के सथियार करने वाला हूँ वो है किस तरह से उंटर सिजम में हम लोगों करना चाहिए जैकर चीक्स का जो रिजाल्ट हो वो अच्छे से अच्छा हो तो दोस्त यहाँ पे जो काम मेरा भी चल रहे आज जैसे कि मेरा 20 दिन हो रहा है और यहाँ पे साम होने ही वाला है तो वहाँ पे लिटर रेकिंग चल रहे और लिटर का कंडिसन एक बार आपको ठांड आ रहा है और दो पेर के टाइम में गर्मी है तो आपको किस तरह से management करना चाहिए दो पेर के टाइम में जो feed है वो कम से कम देके रखिए क्योंकि winter season में आपको body weight का tension जादा करके नहीं आएगा body weight आपका चीक्स तो देही देगा तो आपको दो पेर के टाइम में अगर feed आप दीजिएगा तो उसके चलते चीक्स थोड़ा सा हपेगा और हपने के करन से उसका जो energy loss होगा तो उसके चलते उसका जो feed के PCR प्रोपार आपको नहीं मिलेगा तो एक दम कम करके feed देके रखे जहां पर देख पर एक दम ब्लांक के टाइप है तो इस तरह से feed आप देके रखे और साथो साथ रात के टाइम में जो feed आप दीजिएगा मतलब दिन में माल लिजिए कि आपका पूरी दिन में 200 किलो तक फिड लगेगा तो उसी सब से आप 500 किलो फिड दे दीजिए और जैसे सुबह हो जाएगा तो फिड लगभग खतमी हो जाएगा और सुबह में 50 किजिए आपका फिड बच रहे उसको आप दे दीजिए तो क्या हो जाएगा 50 किजिए आपका पूरा दीन का जो feed consumption है थोड़ा सा घटके रहेगा इसी साब से किस तरह से कर रहे आगर नहीं कर रहे तो जी सतरह से मैं कोई growth promoter क इसे माल किया बहुत सठा इसा देखने के लिए मिलाकर सब्सक्राइं को तो मैं इसे खरिशन Gothic से सब्सक्राइं से उसमें करना भी हो तो आप आप भीमरल प्लास ऑस्टोवेट का इस्तिमाल कर सकते हो वह बहुत बढ़िया ग्रोत्पों मोटर है तो मैं ही मेरा जो कंपणी का है वह ही इस्तिमाल किया वह है इग्रो तो यहां का चीक्स का एक बार कंडिशन देख लिजे के कैसा है तो इस तरह से चल ले और जितना हो सके स्पेस उिंटर सीजन में कंभ करके हि देखे रखे यहां पर देख पार हो स्पेस मेरा जो वार्स है इस बार को यहां पर मुद्धेग्धन करना चाहिए अगर अच्छे लगे तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए जाके हर प्वाल्टिफर फाई को मेरा सुच्टा मीर सके उसका लाव हो सके धन्यवाद